होंगे और आप लोग की preparation sorry good afternoon good afternoon class good afternoon कैसे हो? मैंने गुड इवनिंग गलत बोल दिया यार। हाँ जी good afternoon class good afternoon कैसे हो? एक्चुअली दिमाग घूम जाता है ना, इतनी सारी क्लासेस होती है good evening good afternoon good पता नहीं चलता कि कब क्लास हो रही है हमारी, है ना? तो गुड आफ्टरनून कैसे हो आप सभी? होप आप लोग मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और आप लोग की प्रेपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आपका स्वागत है Adda247 के ऑफिशियल YouTube Channel पर। और अगर आप लोगों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप जरूर डाउनलोड करना, जिसमें premium study material, current affair, job alerts, daily quiz, subject wise quiz, magazine, power capsules, everything given है। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये आ गया बच्चों हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों? कहता है what does SSL stand for. हाँ जी, एसएसएल is SSL का मीनिंग क्या बच्चों? एसएसएल, बिल्कुल SSL stand for SSL. Just wait one minute बच्चों, वेट वन मिनट। एसएसएल का मीनिंग क्या है? एसएसएल, हाँ जी बिल्कुल, एसएसएल का अर्थ क्या है? एसएसएल, तो देखो ये एसएसएल का मतलब क्या है? तो SSL S secure socket layer, system socket layer, super user system login या सिक्योर सिस्टम लॉगिन। हाँ जी, what does SSL stand for. बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी का आंसर आना चाहिए एसएसएल का मतलब क्या है। तो एसएसएल का मतलब है बच्चों हमारे पास जो एसएसएल की फुल फॉर्म आती है वो आती है हमारे पास सिक्योर सॉकेट लेयर। तो कौन सी आती है बच्चों हमारे पास? Secure socket layer, that is SSL. क्या आती है बच्चों हमारे पास? Secure socket layer, that is SSL. बिल्कुल एसएसएल का क्या अर्थ है बच्चों, क्या मतलब है? Secure socket layer. तो इसका क्या चीज़ है बच्चों? SSL stand for secure socket layer and shorts in standard technology for keeping an internet connection secure. बिल्कुल, तो क्या कहता है कि एसएसएल का मतलब है सिक्योर सॉकेट लेयर। बिल्कुल मैंने बताया ना आपको, एसएसएल का मतलब है सिक्योर सॉकेट लेयर। अगर संक्षेप में यह इंटरनेट कनेक्शन को सुरक्षित रखने और दो प्रणालियों के बीच भेजे जाने वाले किसी भी संवेदनशील डाटा को सुरक्षित रखने के अपराधी अपराधियों को संभावित व्यक्तिगत विवरण सहित स्थानांतरित की गई भी जानकारी को पढ़ने और संशोधित करने और रोकने के लिए तकनीक है। बिल्कुल अगर आपने आपके इंटरनेट को कनेक्शन को सिक्योर रखना है कि कोई हैक ना कर सके, कोई अपराधी आपका क्या आपके चैनल को हैक ना कर सके, आपके इंटरनेट कनेक्शन को हैक ना कर सके, तो हम एसएसएल का यूज़ करते हैं, सिक्योर सॉकेट लेयर का यूज करते हैं। आप लोग बस इतना ही याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है बच्चों, which of the following is a graphical package. हाँ जी, इनमें से कौन सा हमारा ग्राफिकल पैकेज है? हाँ जी, which of the following is एक ग्राफिकल पैकेज, इनमें से हमारा निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्राफिकल पैकेज है? तो Corel Draw, M S Excel, M S Word या ऑल ऑफ द अबव। हाँ जी, इनमें से बच्चों हमारा कौन सा ग्राफिकल पैकेज है? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्राफिकल पैकेज है? तो दैट इज आंसर आएगा बच्चों हमारे पास कोरल ड्रा। कोरल ड्रा क्या है बच्चों हमारे पास एक ग्राफिकल पैकेज है। बिल्कुल कोरल ड्रा में क्या चीज़ होती है बच्चों? कोरल ड्रा में आप लोगों का जितने भी आप लोग के शादी के कार्ड है ना, जितने भी विवाह के कार्ड या जो कोई भी फंक्शन है कार्ड वगैरह बनते हैं, तो वहाँ कहाँ बनते हैं आप लोग को? कोरल ड्रा में बनते हैं। जितने भी आपके कवर पेजेस बनते हैं बुक्स वगैरह के, तो सभी कोरल ड्रा में बनते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक इमेज एडिटर है। ये क्या है बच्चों, एक इमेज एडिटर है। बिल्कुल आप एक अच्छी फंक्शनैलिटी ऐड कर सकते हो बाय यूजिंग कोरल ड्रा। बिल्कुल कोरल ड्रा एक ग्राफिकल पैकेज है हमारे पास, है ना। जो हमारे पास एम एस वर्ड एक्सेल है, ये सारे ये वर्ड प्रोसेसर है। ये क्या है बच्चों हमारे, ये वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है। आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चन आता होता है कि वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर कौन से है, तो हमारे पास एम एस वर्ड, एक्सेल, ये सभी हमारे पास क्या है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। देखो Corel Draw is a vector based designing software use to create a logo create करने के लिए, फ्लेक्सेस क्रिएट करने के लिए, brochures, invitation cards and any kinds of vector designing based on lining. बिल्कुल आपके जो भी डिजाइनिंग कार्ड्स हैं, लोगोज हैं, ब्राउशर्स हैं, ये बनाने के लिए हम कोरल ड्रा का यूज करते हैं। देखो क्या है कि कोरल ड्रा क्या है, करेक्टर आधारित डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग लोगों को बनाने के लिए यूज करते हैं, फ्लेक्सेस को, ब्राउशर्स को, निमंत्रण कार्ड और लाइनिंग के आधार पर किसी भी प्रकार की डिजाइनिंग बनाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आता है बच्चों, every computer on the internet is known as. बिल्कुल इंटरनेट पर प्रत्येक computer को क्या कहा जाता है? इंटरनेट पर प्रत्येक computer को क्या कहा जाता है? होस्ट कहते हैं, क्लाइंट कहते हैं, मॉडम कहते हैं या सर्वर कहते हैं। बिल्कुल जो हर एक computer इंटरनेट पर प्रत्येक computer है उसको क्या कहा जाता है बच्चों? तो क्या कहते हैं उसको? जो प्रत्येक computer है इंटरनेट पर तो उसको क्या कहते हैं बच्चों हम लोग उसको हम होस्ट कहते हैं। सॉरी सर्वर नहीं आएगा, हर एक कोई computer सर्वर नहीं होता तो होस्ट होता है। जो भी आपका computer इंटरनेट पर कनेक्टेड है प्रत्येक computer को हम होस्ट के नाम से जानते हैं। तो host is the right answer. Next आता है बच्चों, देखो every computer on the internet needs a string internet IP protocol. बिल्कुल कौन सा आईपी प्रोटोकॉल चाहिए to perform its work. So every computer on the internet is known as host. किस नाम से जानते हैं बच्चों? होस्ट के नाम से जानते हैं। तो इंटरनेट पर प्रत्येक computer को अपना कार्य करने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी एड्रेस नामक एक स्ट्रिंग की आवश्यकता रहती है। तो इसलिए इंटरनेट पर प्रत्येक computer को होस्ट के रूप में जाना जाता है। तो host is the right answer.
नेक्स्ट आता है बच्चों, which one of the following mobile handset outs produced by the electronic companies use a Bada mobile operating system. बिल्कुल इलेक्ट्रॉनिक कंपनी द्वारा उत्पादित निम्नलिखित में से मोबाइल हैंडसेटों में से कौन सा बाडा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का एक उपयोग करता है? हाँ जी, बाडा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का कौन उपयोग करता है बच्चों? तो हमारे पास है नोकिया, आईफोन, मोटोरोला या सैमसंग। बिल्कुल कौन सा डिवाइस है जो बाडा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग करता है? बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी का आंसर आना चाहिए। देखो आप लोग आंसर करोगे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा यार, गलत होगा, इससे ज़्यादा तो नहीं कुछ होगा, तो गलत होगा कोई इशू नहीं है, लेकिन आप लोग का आंसर करना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो हम लोग क्या क्या पढ़ रहे थे बच्चों कि कौन सा जो हैंडसेट है, मोबाइल हैंडसेट है जो produce by the companies use, use Bada mobile operating system. तो बाडा जो यूज करते हैं बच्चे वो कौन से है हमारे पास, दैट इज ए सैमसंग। बिल्कुल कौन सी कंपनी यूज करती है बच्चों, सैमसंग। सैमसंग क्या प्रोड्यूस करती है हमारे पास, Bada mobile operating system perform करती है। तो Samsung Bada mobile operating system was released 2010। The Samsung Wave was the first smartphone to run on the Bada mobile operating system. बिल्कुल सैमसंग वेव ने क्या किया, फर्स्ट जो हमारा बाडा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है ये रन किया था हमारे सैमसंग फोन पे। नेक्स्ट है बच्चे, which of the following countries in the world while implemented the enhanced data rates for GSM evolution for first time. बिल्कुल निम्नलिखित में से किस देश ने पहली बार जीएसएम विकास के बढ़ी हुई डेटा दरों को लागू किया था? बिल्कुल विश्व में निम्नलिखित में से किस देश ने पहली बार जीएसएम विकास की, बिल्कुल जो जीएसएम है वो किस कंट्री ने लॉन्च किया था? आप लोग के पास भी है ना जीएसएम फोन, जीएसएम मोबाइल है ना आपके पास, global system for mobile communication. Exam में आ जाती है आप लोगों का भी, भी एब्रीवेशन है ना कि जीएसएम स्टैंड फॉर, जीएसएम है बच्चों global system for mobile communication. बिल्कुल जीएसएम है global system for mobile communication. ये किसने लॉन्च किया था बच्चों? सबसे पहले हमारा फिनलैंड ने लॉन्च किया था। किसने लॉन्च किया बच्चों? फिनलैंड ने लॉन्च किया। बिल्कुल नेक्स्ट आता है बच्चों, which of the following person creates a URL for the first time. बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिगत पहली बार उनका यूआरएल बनाता है? बिल्कुल बच्चों कौन से पर्सन है जिसने पहली बार क्या किया बच्चों, यूआरएल को क्रिएट किया। कौन सा पर्सन है बच्चों जिसने क्या किया, पहली बार यूआरएल को क्रिएट किया? तो Richard Stallman, Michael John, Tim Berners Lee या मैक एंडरसन। किस व्यक्ति ने बच्चों पहली बार क्या किया, फर्स्ट टाइम यूआरएल को क्रिएट किया? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों, फर्स्ट टाइम यूआरएल किस व्यक्ति द्वारा क्रिएट किया गया? तो किस व्यक्ति द्वारा? टिम बर्नर ली के द्वारा। किसके यूआरएल की फुल फॉर्म भी आप लोग को काफी बार एग्जाम में आ जाती है कि यूआरएल स्टैंड फॉर, हाँ जी URL stand for uniform resource locator. हाँ जी, यूआरएल की क्या फुल फॉर्म आती है बच्चों? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो किसने क्रिएट किया था बच्चों ये? टिम बर्नर ली ने। किसने किया? टिम बर्नर ली ने। नेक्स्ट है बच्चों, which of the following is the translator program used for assembly language. बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुवादक प्रोग्राम है जिसका उपयोग असेंबली भाषा के लिए किया जाता है? Which of the following is a translator program used for assembly language. Assembly language का कौन सा प्रोग्राम बच्चों? Compiler, interpreter, translation and assembler. बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्राम है जिसका उपयोग असेंबली भाषा के लिए किया जाता है? तो ऑप्शन है बच्चों हमारे पास compiler, interpreter, translation and assembler. तो असेंबली भाषा के लिए जिसका प्रयोग करते हैं बच्चे that is assembler. कौन आएगा बच्चों? असेंबलर। असेंबलर क्या करता है आपका? असेंबली लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। क्या करता है बच्चों? असेंबली लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। किसमें कन्वर्ट करता है प्यारे बच्चों? मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। कौन? असेंबलर। हाँ जी, assembler is a program that takes a basic instruction and converts the into the pattern of bits that are computer processor use to perform its basic operation. बिल्कुल असेंबलर क्या है? एक असेंबली लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। ये जैसे प्रोसेसर हमारा कुछ बेसिक ऑपरेशन परफॉर्म करता है तो हम असेंबलर का यूज करते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, thresher tools in M S Word is used for. हाँ जी, एम एस वर्ड में थ्रेशर टूल्स का उपयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है? एम एस वर्ड में किस चीज़ का प्रयोग बच्चों? थ्रेशर टूल्स। बिल्कुल थ्रेशर टूल्स का प्रयोग किस चीज़ के लिए करते हैं? सभी का आंसर आना चाहिए, जो भी बच्चा लाइव है सभी का आंसर आना चाहिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन कवर कर रहे हैं आप लोग को एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएँगे। तो एम एस वर्ड में थ्रेशर टूल्स का उपयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है? तो spelling suggestion, synonym words, grammar checking, auto correct option या none of these. None of these तो है ही नहीं वैसे ऑप्शन, तो इन्हीं में से आंसर रहेगा स्पेलिंग सुजेशन के लिए, सिनोनिम्स वर्ड्स के लिए, ग्रामर चेकिंग के लिए या ऑटो करेक्ट ऑप्शन। तो हम एम एस वर्ड में थ्रेशर टूल है <coughs> किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं बच्चों? सिनोनिम्स ऑफ वर्ड्स। ये नहीं आएगा आपको, ये तो मैंने कंफ्यूज करने के लिए ऐसे लगा दिया। तो आप लोगों को क्या लगेगा? सिनोनिम्स। बिल्कुल, अगर आप लोगों ने सिनोनिम्स फाइंड आउट करने हैं, अगर आप लोगों ने सेम वर्ड फाइंड आउट करने हैं, देन हम थ्रेशर टूल का उपयोग करते हैं। थ्रेशर टूल्स में क्या चीज़ है बच्चों कि हमें सेम वर्ड का यूज़ करते हैं, सेम वर्ड फाइंड आउट करते हैं हम लोग, है ना। जैसे हम लोग बोलते हैं ना समानार्थक शब्द, जैसे सूर्य को और किन किन नाम से जानते हैं, तो यह सारे क्या है बच्चों हमारे पास सिनोनिम्स हैं। तो थ्रेशर टूल्स है सिनोनिम फाइंड आउट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये क्या बच्चों हमारा इसकी शॉर्टकट की क्या है? इसकी शॉर्टकट की है बच्चों शिफ्ट प्लस एफ सेवन। तो क्या शॉर्टकट की है बच्चों हमारी थ्रेशर टूल की? Shift plus F seven use करते हैं हम लोग सिनोनिम्स फाइंड आउट करने के लिए।
चलिए आगे चलें। नेक्स्ट आता है बच्चों देखो thrasher tools which is used M S Word और Microsoft Word for search for a synonyms. किस चीज़ के लिए यूज करते हैं बच्चों? Synonyms for a particularly selected word. बिल्कुल अगर पर्टिकुलरली सिलेक्टेड वर्ड के हमने क्या फाइंड आउट करना है बच्चों, synonym exact suitable words find out करने हैं, बिल्कुल मिलते जुलते वर्ड फाइंड आउट करने हैं। जैसे एक चीज़ के दो दो तीन तीन नाम होते हैं ना, तो हम थ्रेशर टूल्स का यूज़ करते हैं। तो इसके लिए शॉर्टकट की मैंने आप लोग को बताई थी, दोबारा बताता हूँ, शिफ्ट प्लस एफ सेवन का यूज़ किया जाता है। किसका बच्चों? शिफ्ट प्लस एफ सेवन का। बिल्कुल कहता है थ्रेशर एक उपकरण है जिसका उपयोग एम एस वर्ड और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी विशेष चयनित शब्द के समानार्थक शब्द, बिल्कुल समानार्थक शब्द या पर्यायवाची शब्द भी कह सकते हैं। क्या कहते थे बच्चे उसको? पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं या समानार्थक शब्द भी कहते हैं। बिल्कुल समानार्थक शब्द या पर्यायवाची शब्द के लिए हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं? थ्रेशर टूल का हम लोग यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आ गया बच्चों, what is a gutter margin. हाँ जी, गटर मार्जिन क्या है? तो क्या पूछ रहा है बच्चों, गटर मार्जिन क्या है? बिल्कुल कहते हैं margin that is added to the left when printing. जो मार्जिन हम लेफ्ट पे ऐड करते हैं जब हम प्रिंट करते हैं, margin that is added to the right margin when printing. Margin जो हम प्रिंट करते हैं तो राइट पे ऐड करते हैं, margin that is added to the right margin when printing, margin that is added to the binding side of page when printing. बिल्कुल जो बाइंडिंग साइड की तरफ ऐड करते हैं तो उन्हें अपन कहते हैं गटर मार्जिन कहते हैं। या margin that is added to the outside of the page when page when printing. बिल्कुल जो मार्जिन हम आउटसाइड के पेज पे एंटर करते हैं देन हम उसे गटर मार्जिन कहते हैं। तो मार, गटर मार्जिन क्या है बच्चों हमारे पास? Margin that is added to the binding side of the printing. बिल्कुल जब हम कोई कवर चढ़ाते हैं ना तो हम उसको कहते हैं गटर मार्जिन। जब हम गटर मार्जिन क्या है, जब हम बाइंड करवाते हैं, बाइंड मंथ कवर चढ़वाना, जिल्द चढ़वाना, अगर हम कॉपी वगैरह पे कवर चढ़वाते हैं, जब बुक वगैरह पे कवर चढ़वाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है बच्चों? गटर मार्जिन के नाम से जानते हैं। बिल्कुल एक gutter margin adds the extra space to the side of the top margin, है ना, और inside the margin of the documents that you plan to bind. बिल्कुल तो ये that is a gutter margin. तो क्या रहता है बच्चों? गटर मार्जिन रहता है। नेक्स्ट है what is the file extension of, what is the extension used for batch file. बिल्कुल बैच फाइलों के उपयोग किए जाने वाले एक्सटेंशन को क्या कहते हैं? Which of the following is extension used for batch file. हाँ जी, बैच फाइल में उपयोग किए जाने वाले फाइल एक्सटेंशन कौन सा है? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए, इतने मैं पानी पीता हूं तो सभी का आंसर आना चाहिए।
हाँ जी, बैच फाइलों के उपयोग के लिए किए जाने वाले एक्सटेंशन को क्या कहते हैं बच्चों? डॉट बी ए टी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं प्यारे बच्चों? डॉट बी ए टी। बिल्कुल, बैच फाइलों के उपयोग के लिए किस एक्सटेंशन का डॉट बी ए टी का प्रयोग किया जाता है? Batch files are used for help load the programs, run multiple processes at a time and perform the common repetitive task. बिल्कुल, बैच फाइल क्या चीज़ है बच्चों हमारे पास कि हमने क्या किया, हमने program batch file often use to load the program, program load करने के लिए, मल्टीपल प्रोसेसेस को रन करने के लिए और perform the common and repetitive task को परफॉर्म करने के लिए हम क्या यूज करते हैं बच्चों? बैच फाइल का यूज करते हैं। तो multi touch interface introduced first in which smartphone? बिल्कुल किस कंपनी के स्मार्टफोन में क्या हुआ बच्चों, मल्टी टच फीचर आया था। कौन सा फीचर आया था? मल्टी टच फीचर आया था किस कंपनी के स्मार्टफोन में? तो हमारे पास मोटोरोला, नोकिया, सैमसंग या एप्पल। तो किस कंपनी के स्मार्टफोन ने क्या आया बच्चों, हमारा मल्टी टच का फीचर आया था। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए, सभी का। जो भी बच्चा लाइव है प्लीज़ जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं कि मल्टी टच जो इंटरफेस है पहले किस स्मार्टफोन में पेश किया गया था। हाँ जी, multi touch Motorola, Nokia, Samsung या एप्पल। हाँ जी बिल्कुल बच्चों, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <laughs> आप लोग को डायरेक्ट एग्जाम में आएंगे, डायरेक्ट आप लोग को एग्जाम में आएंगे। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। जो मल्टी टच फीचर है बच्चों वो आई थी हमारे पास एप्पल के फ़ोन्स में। किसके फ़ोन्स में आई थी बच्चों? एप्पल्स के फ़ोन में आई थी मल्टीपल जो मल्टी टच फीचर है, है ना। तो देखो क्या है कि इन जनवरी 2007, जनवरी 2007 में computer इंट्रोड्यूस्ड the computer ने इंट्रोड्यूस किया क्या, आईफोन इंट्रोड्यूस किया। It had 3.5 capacity touch screen. बिल्कुल इसकी पर क्या बच्चों 3.5 इंच की कैपेसिटी टच स्क्रीन है with twice the common resolution most smartphone screen at the time. बिल्कुल एक क्या है, एक हमारे पास most commonly use smartphone technique है जो हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट आ गया बच्चे, which one of the following pairs involve in the development of Unix operating system. बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को विकसित विकास में शामिल है? बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के विकास में शामिल है? तो कौन सा बच्चों, केन थॉम्पसन या डेनिस रिची आएगा, रिचर्ड स्टैलीमैन या मैरियस स्टैलीमैन आएगा, एंड्रयू एस टैननबॉम या लाइनस टोरवाल्ड्स आएगा, या हमारे पास डेनिस रिची या लाइनस टोरवाल्ड्स आएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के विकास में शामिल है?
बिल्कुल क्या आंसर आएगा बच्चों, क्या आंसर आएगा? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। तो बच्चों निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के विकास में शामिल है? तो हमारे पास क्या आएगा, डेनिस रिची और केन थॉम्पसन। बिल्कुल यूनिक्स क्या है बच्चों, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो पहले यूज़ करते थे, <coughs> आजकल भी यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ कंपनीज यूज़ करती है, है ना। तो इसका डेवलपमेंट किस किसने की थी बच्चों, Ken Thompson and <coughs> Dennis Ritchie ने इसकी डेवलपमेंट की थी। In mic M I C R C stand for, हाँ जी एम आई एस आर में सी स्टैंड, सी का क्या मतलब है? एम आई सी आर में C stand for code, colour, computer या करेक्टर। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों। एम आई सी आर में सी का मतलब क्या होता है? कोड होता है, कलर होता है, computer होता है या करेक्टर होता है। बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी आंसर कीजिए। जो भी बच्चा लाइव है एम आई सी आर में सी स्टैंड फॉर, तो सी हमारे पास है magnetic ink character recognition. C की क्या रहेगी बच्चों? Magnetic ink character recognition, that is M I C R. बिल्कुल देखो एम आई सी आर ये short for magnetic ink character recognition, तो सी फॉर करेक्टर आएगा। तो एम आई सी आर स्कैनर है, ये कहाँ पे यूज़ करते हैं बच्चों? हम लोग बैंक में यूज़ करते हैं। कि कहाँ पे यूज़ करते हैं पहले बच्चों? बैंक में यूज़ करते हैं। देखो हमारे पास ये चेक है ना, तो चेक पे लगा होता है जो एम आई सी आर कोड है ना, ये एम आई सी आर कहाँ लिखा होता है? M I C R code cheque पे लिखा होता है। और कितने डिजिट का कोड होता है बच्चों? ये नाइन डिजिट का कोड होता है। कितने डिजिट का कोड होता है? नाइन डिजिट का कोड होता है और ये चेक पे ये कोड लगा होता है। नेक्स्ट आ गया which of the following is not an input device. निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो क्या है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो माउस है, कीबोर्ड है, लाइट पेन है या वीडियो है। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों, सभी का आंसर आना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो माउस आएगा, कीबोर्ड, लाइट पेन या वीडियो। हाँ जी, जो भी बच्चा आ, कमेंट कर रहा है बिल्कुल जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करें। इनपुट डिवाइस कौन से होते हैं बच्चों? जिसके हम इनपुट देते हैं, जिस डिवाइसेस के साथ हम इनपुट देते हैं उनको इनपुट डिवाइस कहते हैं। तो इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो that is the video. Video हमारा इनपुट डिवाइस नहीं है। वीडियो की फुल फॉर्म है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। वीडियो क्या है बच्चों? विजुअल डिस्प्ले यूनिट। हाँ जी, visual display unit video. Video क्या हमारे पास इनपुट डिवाइस नहीं है। ये का ये क्या बच्चों हमारे पास आउटपुट डिवाइस है। वीडियो को और क्या नाम से जानते हैं? ये आउटपुट डिवाइस है। और किस नाम से जानते हैं वीडियो को? मॉनिटर के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं पहले बच्चों? मॉनिटर के नाम से भी जानते हैं, जिसको सी आर टी मॉनिटर भी बोलते हैं, सी आर टी भी बोलते हैं। C R T stand for cathode ray tube.
देखो बच्चों विजुअल डिस्प्ले यूनिट है which is a abbreviation of video which stand for visual display unit. Videos are derived capable for displaying the images. बिल्कुल इमेजेस डिस्प्ले करने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। जैसे computer मॉनिटर यूज़ करते हो ना, तो मॉनिटर को हम क्या बच्चों दूसरा नाम वीडियो भी बोलते हैं, विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है जी। नेक्स्ट आता है बच्चों हमारे पास what is the initial page of web. Website के प्रारंभिक पृष्ठ क्या है? बिल्कुल वेब इनिशियल पेज वेबसाइट का, जो वेबसाइट का आपका फ्रंट पेज होता है उसको क्या कहते हैं? तो हम लोग स्टार्ट पेज कहते हैं, फर्स्ट पेज कहते हैं, इंटरलिंक पेज कहते हैं या होम पेज कहते हैं। तो क्या बच्चों वेबसाइट के प्रारंभिक पृष्ठ को क्या कहा जाता है? Start page, first page, interlink page या होम पेज? बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी का आंसर आना चाहिए। जो भी बच्चा लाइव है कि वेबसाइट के जो प्रारंभिक पेज है, फर्स्ट पेज है, उसको क्या कहा जाता है? Start page, first page, interlink page या होम पेज। वेबसाइट के प-, फ-, जो हमारा फर्स्ट पेज रहता है उसको हम होम पेज कहते हैं। क्या कौन सा पेज कहते हैं प्यारे बच्चों? हम लोग उसे होम पेज कहते हैं। जो स्टार्टिंग पेज है वेबसाइट का उसे होम पेज कहा जाता है। तो home page is a default और front page of site, it is the first page the visitor see the, uh, that when the URL is load. बिल्कुल जब यूआरएल लोड होता है तो हमारा क्या आता है, फर्स्ट पेज जो लोड होता है तो उसको क्या कहते हैं बच्चों, वेब पेज, होम पेज कहते हैं। जैसे आपने यूआरएल फिल किया, जैसे मैंने यहाँ पे फिल किया, भरा W W dot Google dot com, क्या भरा W W dot Google dot com. तो ये गूगल डॉट कॉम जब हमारा लोड हुआ तो ये क्या बच्चों हमारा फर्स्ट पेज है जो एक <clears throat> वेब पर्सन हमारा क्या करता है, डिस्प्ले करता है, वेब डिस्प्ले करती है। ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है ऑथेंटिकेशन is क्या, ऑथेंटिकेशन क्या है, प्रमाणीकरण क्या है। हाँ जी, प्रमाणीकरण क्या है बच्चे, to assure identity of user on a remote पर सिस्टम, इंसर्शन, मॉडिफिकेशन, इंटीग्रेशन। हाँ जी बिल्कुल बच्चों, प्रमाणीकरण क्या है, प्रमाणीकरण। ऑथेंटिकेशन क्या है, authentication to assure identity of a user on a remote system, insertion, modification या इंटीग्रेशन। तो बच्चों प्रमाणीकरण क्या है, to assure identity of a user on a remote system. बिल्कुल अगर आपने रिमोट सिस्टम पे कोई ऑथेंटिकेशन शो करनी है then उसको क्या करते हैं बच्चों, हम लोग ऑथेंटिक हम प्रमाणीकरण कहते हैं। तो the basic authentication involves proving a who they <clears throat> said through the authentication methods such as username, password, biometrics, information, facial expression। तो ये सभी क्या है बच्चों, हम एक ऑथेंटिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। आप लोग यूज़ करते हो ना, बायोमेट्रिक्स यूज़ करते हैं हम लोग, पासवर्ड यूज़ करते हैं। तो ये चेक क्या करते हैं, ऑथेंटिकेशन मतलब क्या है कि प्रमाणीकरण करते हैं इससे, है ना।
तो क्या है कि बुनियादी प्रमाणीकरण में उपयोगकर्ताओं का नाम, पासवर्ड, चेहरे की पहचान। आजकल फेस लॉक भी आने लगे, फेस रीडिंग लॉक आती है ना फोन, जब आपका फेस देखेगा तो आपका फोन क्या आएगा, ओपन हो जाएगा। तो ये सभी क्या है, ऑथेंटिकेशन मेथड है, प्रमाणीकरण मेथड है जो हम लोग यूज करते हैं ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए, प्रमाणीकरण चेक करने के लिए। नेक्स्ट आएगा बच्चे, which of the following is not a operating system. हाँ जी, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो क्या करें, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो कौन सा नहीं है बच्चों, डॉक्स, यूनिक्स, मैक या डीबीएमएस। तो बच्चों कौन सा हमारे पास क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो डॉस है बच्चों, यूनिक्स है, मैक है या डीबीएमएस है। बिल्कुल जितने भी बच्चे लाइव हैं बच्चों सभी आंसर कीजिए, इनमें से कौन सा जो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो नहीं है हमारा that is a DBMS. DBMS क्या बच्चों, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। डीबीएमएस क्या बच्चों, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्या है बच्चों, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ये क्या है हमारे पास, एक डीबीएमएस क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ये हमारे पास क्या नहीं है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। नेक्स्ट है shortcut key to open a replace command in Microsoft Word 2019। बिल्कुल एम एस वर्ड 2019 में अगर हमने रिप्लेस कमांड को खोलने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो क्या बच्चों अगर हमने क्या ओपन करनी है, रिप्लेस कमांड को ओपन करना है, तो रिप्लेस कमांड को खोलने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो ऑप्शन है shift H, control H, control alt H या विंडो एच। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों। एम एस वर्ड 2019 में रिप्लेस कमांड ओपन करने के लिए, रिप्लेस कमांड के लिए हम क्या यूज करते हैं बच्चों, कंट्रोल एच का यूज करते हैं, कंट्रोल एच का यूज करते हैं। आपने फाइंड एंड रिप्लेस सुना है, बिल्कुल अगर आपने कोई टेक्स्ट को रिप्लेस करना है किसी और वर्ड से, देन हम क्या यूज करते हैं बच्चों, रिप्लेस कमांड का यूज करते हैं। ये आएगी control plus H, replace command है ना। और फाइंड के लिए क्या यूज करते हैं बच्चों, कंट्रोल प्लस एफ का यूज किया जाता है फाइंड के लिए। फाइंड के लिए कंट्रोल एफ और रिप्लेस के लिए कंट्रोल एच का यूज करते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, which among the following is another name of group of four bits. बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा फोर बिट्स का समूह का दूसरा नाम है? बिल्कुल which among the following is the another name for a group of four bits. बिल्कुल फोर बिट्स के अनदर समूह का क्या नाम है, जिसे हम निबल कहते हैं, बाइट, किलोबाइट या मेगाबाइट। तो निम्नलिखित में से कौन सा फोर बिट्स के समूह का दूसरा नाम है, निबल, बाइट, किलोबाइट या मेगाबाइट। बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है जल्दी जल्दी आंसर करें बच्चों, जो भी बच्चा लाइव है जल्दी जल्दी आंसर करें। निम्नलिखित में से कौन सा फोर बिट्स के समूह का दूसरा नाम है? तो ऑप्शन है बच्चों निबल, बाइट, किलोबाइट या मेगाबाइट।
बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों, सभी का आंसर चाहिए। तो बच्चों क्या है कि निबल, निबल कहते हैं बच्चे, इसे कहते हैं जो फोर बिट्स का समूह होता है उसे निबल कहते हैं। देखो हमारे पास सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट मेमोरी की बिट रहती है, जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है बच्चों वो दैट इज बिट आती है, है ना। बिट के बाद क्या आता है बच्चों हमारे पास निबल आता है। तो बिट के बाद क्या आता है हमारे पास निबल आता है। एक निबल में कितनी बिट्स होती हैं प्यारे बच्चों हमारे पास तो फोर बिट्स रहती हैं। कितनी बिट्स रहती हैं? फोर बिट्स रहती है निबल में, है ना। निबल के बाद आता है बाइट। बाइट में कितनी बिट्स रहती हैं बच्चों? बाइट में एट बिट्स रहती हैं। बाइट में क्या रहती है बच्चों? एट बिट्स कंटेन करते हैं हमारे पास बाइट। हाँ जी, नहीं ना बच्चों, units of computer memory measurement, बिल्कुल यूनिट कौन कौन सी हमारे पास? वन बिट। वन बिट किसके बराबर रहता है बच्चों? बाइनरी डिजिट। वन बिट होता है हमारे पास, बाइनरी डिजिट होता है। नेक्स्ट है four bits. Four bits equal to one nibble. Four bits किसके इक्वल रहती है बच्चों? वन निबल के इक्वल रहती हैं। और eight bits equal to one byte. Eight bits किसके इक्वल रहती हैं? वन बाइट के इक्वल रहती हैं, है ना। तो ये चार्ट है बच्चों, एक बार आप फोटो खींच लीजिएगा क्योंकि ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका एग्जामिनर काफ़ी पूछता है इस चार्ट में से क्वेश्चन। तो हाईएस्ट मेमोरी यूनिट कौन सी है बच्चों? जीपो बाइट रहती है। हाईएस्ट मेमोरी यूनिट कौन सी रहती है बच्चों? जीपो बाइट रहती है। नेक्स्ट है which of the following is not a power point view. हाँ जी, इनमें से निम्नलिखित में से कौन सा पावर पॉइंट दृश्य में से नहीं है? तो कौन सा बच्चे जो पावर पॉइंट दृश्य में से एक नहीं है? तो स्लाइड सोर्टर व्यू आता है, स्लाइड व्यू आता है, प्रेजेंटेशन व्यू आता है या आउटलाइन व्यू आता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा पावर पॉइंट दृश्य <clears throat> में से एक नहीं है? तो slide show view, slide view, presentation view या आउटलाइन व्यू। बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है आंसर कीजिए बच्चों, आंसर कीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा पावर पॉइंट दृश्य में से एक नहीं है? तो कौन सा नहीं है बच्चों? दैट इज हमारे पास आएगा कौन सा? हमारे पास प्रेजेंटेशन व्यू नहीं होता। क्या होता है हमारे पास? Slide show view, slide view या एंड आउटलाइन व्यू रहता है, लेकिन हमारे पास प्रेजेंटेशन व्यू नहीं रहता। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट आ गया बच्चों, what is the full form of PHP. हाँ जी, पीएचपी का फुल फॉर्म क्या है? तो क्या पूछ रहे बच्चों हमारे पास कि पीएचपी का फुल फॉर्म क्या है? तो ऑप्शन है बच्चों processor, hypertext program, hypertext pre processor, pre processor hypertext या प्री रिकॉर्डेड हाइपरटेक्स्ट। बिल्कुल क्या पूछ रहा है बच्चों? पीएचपी का फुल फॉर्म। बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी का आंसर आना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का। पीएचपी, पीएचपी का क्या है? पीएचपी किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं बच्चों? वेब डिजाइनिंग के लिए यूज़ करते हैं। हम लोग किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं? पीएचपी वेब डिजाइनिंग के लिए यूज़ की जाती है। और पीएचपी का फुल फॉर्म क्या है बच्चों? हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर। क्या रहती है? हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर रहती है हमारे पास, दैट इज पीएचपी।
बिल्कुल PHP stand for hypertext preprocessor is known as a general purpose scripting language that is used to develop by the dynamic and interactive website. बिल्कुल dynamic and interactive website develop करने के लिए हम क्या यूज करते हैं बच्चों, पीएचपी का यूज करते हैं। What is the full form of ARP? हाँ जी, एआरपी का फुल फॉर्म क्या है बच्चों? एआरपी, बिल्कुल एआरपी का क्या फुल फॉर्म है, सभी का आंसर आना चाहिए। जो भी बच्चा लाइव है सभी आंसर करें। But does ARP stand for address resolution protocol, allied resolution protocol, address resolution process या address rectification protocol. What does ARP, ARP stand for? बिल्कुल प्यारे बच्चों, जो भी बच्चा लाइव है जल्दी जल्दी आंसर करें। एआरपी की क्या फुल फॉर्म आएगी? हाँ जी, कोई बच्चा ऐसा ना हो जिसका आंसर ना आए। एआरपी की क्या फुल फॉर्म है? एआरपी है एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल। क्या आएगी बच्चों? Address resolution protocol. A answer आएगा, सी नहीं आएगा हमारे पास ऑप्शन ये यहाँ पे पड़ी है। तो address resolution protocol that is ARP. ARP क्या फुल फॉर्म है? Address resolution protocol. Next आएगा बच्चों superscript, subscript, outline, emboss, emboss, engrave are known as. बिल्कुल जो सुपरस्क्रिप्ट है हमारे पास, सबस्क्रिप्ट है, आउटलाइन, एम्बॉस, एनग्रेव आदि कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चों? Text effects, font effects, font styles या ऑल ऑफ these. जो हमारे पास सुपरस्क्रिप्ट होता है, superscript, subscript, outline, emboss, engrave also known as. तो इनको क्या कहते हैं बच्चों, क्या कहलाते हैं ये? बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है बिल्कुल सभी जल्दी जल्दी आंसर करें। तो superscript, subscript, outline, emboss, engrave, इनको क्या कहते हैं बच्चों? हम लोग टेक्स्ट इफेक्ट्स के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं बच्चों? हम लोग टेक्स्ट इफेक्ट के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आ गया बच्चे, what is the key will open the an open dialog box. कौन सी कुंजी एक ओपन डायलॉग बॉक्स खोलेगी? तो कौन सी कुंजी है बच्चे जो ओपन डायलॉग बॉक्स खोलेगी? F twelve, alt F twelve, control F twelve या शिफ्ट एफ ट्वेल्व। हाँ जी बिल्कुल बच्चे, कौन सी कुंजी एक ओपन डायलॉग बॉक्स खोलेगी? तो कौन सी कुंजी खोलती है बच्चे? बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए, सभी का जो भी बच्चा लाइव है तो सभी आंसर करे। कौन सी कुंजी है जो ओपन डायलॉग बॉक्स। वैसे ओपन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं बच्चों? कंट्रोल प्लस ओ का यूज करते हैं। किस चीज का उपयोग करते हैं बच्चों? कंट्रोल ओ ओपन करने के लिए यूज करते हैं। लेकिन हम अगर हम बात करते हैं कि कौन सी कुंजी जो आपका ओपन डायलॉग बॉक्स खोलेगी, then उसको यूज करते हैं बच्चों कंट्रोल एफ ट्वेल्व का यूज करते हैं। किस चीज का उपयोग करते हैं बच्चों? कंट्रोल एफ ट्वेल्व का यूज करते हैं, जो ओपन डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए यूज करते हैं। और अकेला एफ ट्वेल्व किस चीज के लिए यूज करते हैं? जो अकेला एफ ट्वेल्व है बच्चों, ये सेव एज के लिए यूज किया जाता है। किस चीज के लिए यूज किया जाता है बच्चों? अकेला एफ ट्वेल्व सेव एज के लिए यूज किया जाता है।
हाँ जी, ब्लूटूथ सपोर्ट्स, ब्लूटूथ क्या सपोर्ट करता है बच्चों? ब्लूटूथ, ब्लूटूथ डैश को सपोर्ट करता है, point to point connection, point to multi point connection, both point to point connection and point to multi point connection या multi point to point connection. बिल्कुल ब्लूटूथ, ब्लूटूथ का फादर कौन है? जाप हर्स्टन है। जाप हर्स्टन को क्या कहते हैं बच्चों? ब्लूटूथ का फादर कहते हैं हम लोग। तो ये कौन सा जो है ब्लूटूथ को जो सपोर्ट करता है, तो ब-, both point to point connection या बोथ मल्टी पॉइंट कनेक्शन, बिल्कुल ये दोनों सपोर्ट करता है बच्चों हमारे पास। Point to point connection and multi point connection को सपोर्ट करता है कौन हमारे पास? ब्लूटूथ। नेक्स्ट आता है बच्चों, देखो Bluetooth is a short range wireless technology standard that is used for exchanging the data between fixed amount of mobile, fixed and mobile devices over a short distance. बिल्कुल, और हमारी बिल्डिंग पर्सनल एरिया नेटवर्क, बिल्कुल अगर शॉर्ट डिस्टेंस पे अगर डाटा ट्रांसफर करना है, पर्सनल बिल्डिंग्स पे डाटा ट्रांसफर करना है, देन हम ब्लूटूथ का यूज़ करते हैं। तो इसकी रेंज क्या रहती है बच्चों? टेन मीटर और थ-, एंड थर्टी फीट रहती है। टेन मीटर और आएगा, एंड नहीं आएगा यहाँ पे। टेन मीटर कह सकते हैं या हम थर्टी फीट कह सकते हैं। बिल्कुल टेन मीटर और थर्टी फीट हमारी रेंज रहती है। तो इसको हम पर्सनल एरिया नेटवर्क भी बोलते हैं। और एक और नेटवर्क है ब्लूटूथ के नेटवर्क को हम पिकोनेट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसको? पिकोनेट के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आता है बच्चों, what does X S T M L stand for. हाँ जी, X S T M L की क्या फुल फॉर्म है प्यारे बच्चों? X S T M L stand for extra hyperlink text markup language, extreme hyper text markup language, extensible hyper text markup language, जो हमारे पास extensible hyper text markup language. हाँ जी, what does X S T M L stand for. X S T M L की क्या फुल फॉर्म है? जो भी बच्चा लाइव है तो आंसर कीजिए बच्चों, जो भी बच्चा लाइव है आंसर कीजिए X S T M L stand for. बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। और लाइक नहीं किया जिन बच्चों ने, प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। जो हमारा, अ, वीडियो है, बिल्कुल जो अब लाइव क्लासेस चल रही है, तो उसको प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि लाइव क्लास से लाइक करने से क्या होता है बच्चों, टीचर को हौसला मिलता है कि हाँ बच्चे पसंद कर रहे हैं वीडियो। और बच्चों what does X S T M L stand for. X S T M L की extensible hyper text markup language, ये दोनों ऑप्शन ठीक है, आई थिंक सेम ऑप्शन आगे। तो extensible hyper text markup language C and D दो बोथ आर राइट है। बिल्कुल extensible hyper text markup language that is X H T M L. Next है बच्चों, what is the use of H T T P protocol. हाँ जी, H T T P protocol का उपयोग क्या है? इंफॉर्मेशन एक्सेस के लिए, टेलनेट, ईमेल या F T P. H T T P protocol की का उपयोग किस चीज़ के लिए हम लोग करते हैं? <clears throat> बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए बच्चों। एच टी टी पी प्रोटोकॉल किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? इंफॉर्मेशन एक्सेस, टेलनेट, ईमेल या एफ टी पी। तो किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं बच्चों? इंफॉर्मेशन एक्सेस करने के लिए यूज़ करते हैं। किस चीज़ का बच्चों? H T T P protocol, hyper text transfer protocol. Hypertext is a method to encoding and transporting the information between a client and a web server. HTTP is a primarily protocol for transmission of information across the internet. बिल्कुल अगर आपने इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करनी है across the internet then we use HTTP protocol. Next है बच्चों हमारे पास, what does the function of control J in MS Word. MS Word में कंट्रोल जे का कार्य क्या है? हाँ जी, एम एस वर्ड में कंट्रोल जे है, <coughs> ये क्या कार्य करता है आपका? Open print dialog box, update current web pages, close current window या नन ऑफ दिस। हाँ जी, कौन सा बच्चों प्रिंट हमारे पास क्या है? Function of control J. Control J क्या फंक्शन परफॉर्म करता है किसमें? एम एस वर्ड में। बिल्कुल जो भी बच्चा लाइव है सभी आंसर करें, जो भी बच्चा लाइव है। तो कंट्रोल जे का क्या फंक्शन है? कंट्रोल जे क्या करता है बच्चों? कंट्रोल जे करता है आपका क्या? तो इनमें से कोई फंक्शन नहीं आएगा control J. Control J just justify the text, तो none of these the answer आएगा। तो क्या आएगा बच्चों आंसर? सोच है none of these, none of these आएगा क्योंकि कंट्रोल जे किस चीज़ के लिए यूज करते हैं? जस्टिफाई द टेक्स्ट. टेक्स्ट को जस्टिफाई करने के लिए हम कंट्रोल जे का यूज करते हैं। देखो बच्चों, control R is use to align the text to the right of the screen. बिल्कुल अगर टेक्स्ट को राइट पे अलाइन करना है देन कंट्रोल आर का यूज करते हैं। Control L align the selected text paragraph to the left, अगर लेफ्ट में अलाइन करना है देन हम कंट्रोल एल का यूज करते हैं। और कंट्रोल ए किस चीज के लिए यूज करते हैं? टेक्स्ट जस्टिफाई करने के लिए। नेक्स्ट आता है बच्चे, determines the appearance of your desktop and controls the performance of your hardware. बिल्कुल क्या कहता है बच्चों, आपके डेस्कटॉप का स्वरूप निर्धारित करता है और आपके हार्डवेयर के प्रदर्शन को नियंत्रित करता है, तो उसे क्या कहते हैं? जो आपके डेस्कटॉप का स्वरूप को निर्धारित करता है और आपके हार्डवेयर के प्रदर्शन को नियंत्रित करता है, तो उसे क्या कहते हैं? Window explorer, internet explorer, program file या कंट्रोल पैनल। जो आपके डेस्कटॉप के स्वरूप को निर्धारित करता है और आपके हार्डवेयर के प्रदर्शन को नियंत्रित करता है, तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? दैट इज कंट्रोल पैनल। जो आपके हार्डवेयर के, जो आपके डेस्कटॉप को अपीयरेंस को कंट्रोल करता है और आपके हार्डवेयर की परफॉर्मेंस को कंट्रोल करता है, तो कौन करता है प्यारे बच्चों? कंट्रोल पैनल करता है।
बिल्कुल नेक्स्ट है which among the following is a special visual audio video effect in a PowerPoint to text और कंटेंट। बिल्कुल निम्नलिखित में से कौन सा विशेष दृश्य जो पावर पॉइंट पाठ सामग्री पर लागू कर होता है, तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? निम्नलिखित में से कौन सा एक विशेष दृश्य और श्रव्य प्रभाव है जो पावर पॉइंट में पाठ या सामग्री पर लागू होता है, तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? कहते हैं what which of the following is a special visual and audio effects applied in the PowerPoint text और कंटेंट, तो उसे क्या कहते हैं बच्चों हम लोग? तो उसके हम जानते हैं इसको एनिमेशंस के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं बच्चों? एनिमेशन के नाम से। जो हम special visual audio video audio effect visual effects apply करते हैं पावर पॉइंट के कंटेंट पर, तो हमें उसे एनिमेशन के नाम से जाना जाता है। देखो animation can be help to make the PowerPoint presentation more dynamic. बिल्कुल एनिमेशन क्या हेल्प करते हैं, अगर आपने पावर पॉइंट को प्रेजेंटेशन को मोर डायनामिक बनाना है, मोर इंटरेक्टिव बनाना है, तो हम लोग एनिमेशन का यूज़ करते हैं। <clears throat> तो you can you also sound to increase the intensity of your animation effects. बिल्कुल आप साउंड्स लगा सकते हो, आप इमेजेस लगा सकते हो, किसमें बच्चों? एनिमेशन में। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए, जो भी बच्चा लाइव है सब सभी का आंसर आना चाहिए। नेक्स्ट है which protocol is used for sending mail. बिल्कुल मेल भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? कहते हैं मेल भेजने के लिए हम किस चीज़ प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं, तो हमारे पास एच टी टी पी प्रोटोकॉल है, आई मैप, एस मैप, एस एम टी पी या आई पी। बिल्कुल ईमेल भेजने के लिए हम किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं बच्चों? ईमेल भेजने के लिए जो भी बच्चा लाइव है प्लीज़ सभी का आंसर आना चाहिए। जो भी बच्चा लाइव है, ईमेल भेजने के लिए हम किस प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं, तो ऑप्शन है H T T P, I map, S M T P या आई पी। ईमेल भेजने के लिए जो प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है बच्चों उसे एस एम टी पी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? एस एम टी पी कहते हैं, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। कौन सा बच्चों? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये ईमेल भेजने के लिए, ईमेल सेंड करते हो ना आप, इलेक्ट्रॉनिक मेल, जो ईमेल में आपको क्या है कि हेल्प करते हैं आप लोग की ईमेल भेजने के लिए जो protocol, that is S M T P, simple mail transfer protocol. देखो S M T P stand for simple mail transfer protocol is a principle of email protocol that is responsible for transferring the email between client and email server. बिल्कुल जो एस एम टी पी का मतलब है simple mail transfer protocol. S M T P प्रमुख ईमेल प्रोटोकॉल है जो ईमेल क्लाइंट ईमेल सर्वर के बीच में ईमेल के हस्तांतरण करने के लिए जिम्मेदार है।
नेक्स्ट आता है बच्चों, which of the following term is similar to phishing. कौन सी टर्म है जो फिशिंग के सिमिलर है but refers to the fraudulent message sent over the, sent over SMS rather than email. बिल्कुल क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फिशिंग के समान है लेकिन ईमेल की बजाय ये एम एस एक्स एस एस पर भेजे जाने गए धोखाधड़ी वाले संदेशों को संदर्भित करता है। तो उसे क्या कहते हैं बच्चे कि अगर एसएमएस के थ्रू आप फ्रॉड करते हो, कोई आपके साथ एसएमएस के थ्रू फ्रॉड करता है, है ना, रेदर देन क्या है कि कोई फ्रॉड मैसेज भेजना, तो उसको क्या कहते हैं, फ्लेमिंग कहते हैं, फार्मिंग, मैशिंग या स्मिशिंग। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फिशिंग के समान है लेकिन ईमेल के बजाय M S S, S M S के द्वारा क्या करता है बच्चों, संदेशों को संदर्भित करता है, तो उसे क्या कहते हैं बच्चों, स्मिशिंग कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, स्मिशिंग कहते हैं, है ना। जो एसएमएस आपको आप, आपको भी आता होता है कि अब 20 करोड़ जीत गए, है ना, तो आप लोग खुश हो जाते हो भी यार 20 करोड़ अब आ रहा है ना। तो दैट इज फ्रॉड मैसेज जो आते हैं दैट इज ए स्मिशिंग आते हैं। तो क्या कहते हैं बच्चों, स्मिशिंग कहते हैं। Smishing is a phishing cyber security attack carried out over a mobile text messaging known as SMS phishing. बिल्कुल इसको एसएमएस फिशिंग के थ्रू जानते हैं। जो हमारे क्या होते हैं बच्चों, मोबाइल के थ्रू फ्रॉड होते हैं, तो उनको हम एसएमएस फिशिंग के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आ गया what is the proposed punishment of cyber terrorism in IT act. बिल्कुल आईटी एक्ट अधिनियम नियम के में साइबर आतंकवाद के प्रस्तावित सजा क्या है? तो क्या सजा बच्चे, 2 crore rupees penalty, life imprisonment, 20 years imprisonment या 9 ईयर इम्प्रिजनमेंट। बिल्कुल जो साइबर टेररिज्म आईटी एक्ट है, अगर कोई आप साइबर अटैक करते हो या कोई भी कुछ भी साइबर के साथ आप क्या करते हो, छेड़छाड़ करते हो किसी को, तक साइबर अटैक करते हो किसी का, तो किसी पर तो हम लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट है। जैसे देश करते होते हैं कंट्री, जैसे रशिया ने यूएसए पर किया साइबर अटैक, यूएसए के सर्वर्स का डाटा चुरा लिया, तो ऐसे ये साइबर अटैक्स होते हैं बच्चों। अगर कोई पकड़ा जाता है इसके अंडर कोई साइबर अटैक के, तो उसको लाइफ टाइम की सजा मिलती है, लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट आता है इसमें। देखो cyber terrorism defined as a previously planned politically motivated. बिल्कुल ये पॉलिटिकली अटैक होते हैं, पॉलिटिकली मोटिवेटेड होते हैं, है ना। तो ये क्या है कि आपका डेटा चुरा लेते हैं, ये कंट्रीज में होता है जनरली साइबर अटैक्स, वैसे वैसे भी होते हैं, नॉर्मल पीपल भी करते हैं साइबर अटैक्स, है ना। तो किसी कंपनी दूसरी कंपनी का साइबर अटैक कर देती है, तो ऐसे चलता रहता है। लेकिन ये ज़्यादातर क्या रहता है बच्चों आपका, बड़े बड़े देश भी करती है साइबर अटैक, तो ये लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट सजा आती है आईटी एक्ट के अंडर। कहते हैं tampering of a source code, computer source code covered in. बिल्कुल अगर आप किसी computer का सोर्स कोड चला चुरा लेते हो, किसी सॉफ्टवेयर का आप सोर्स कोड चोरी कर लेते हो, तो वो किस आ, कि, किस में आता है, वो computer सोर्स कोड कवर में टेम्परिंग किस में आती है, सेक्शन 66 बी, सेक्शन 66 से, सेक्शन 65 या सेक्शन 69, तो वो किस में आती है बच्चों, सेक्शन हमारे पास 65 में <coughs> आती है। तो किस में आती है पहले बच्चों, वो सेक्शन 65 में आती है। अगर किसी का आप सोर्स कोड चुरा लेते हो, आपको पता है एक सॉफ्टवेयर कोडिंग का बना होता है, कोडिंग का बना होता है ना, अगर आप किसी सॉफ्टवेयर की कोडिंग चुरा लेते हो तो किस क्या चुरा ली बच्चों अपन, हमने कोडिंग चुरा ली किसी सॉफ्टवेयर की। अगर कोडिंग चुरा ली किसी सॉफ्टवेयर की तो वो किसमें आता है बच्चों, हमारा जो हमारा सिक्सटी से, अ, फाइव, अ, में आता है। जो सेक्शन 65 है that is act punishment of tampering the computer source document and provides that any person who is knowingly and unintentionally conceal, destroy और अल्टर द इंटरनेशनली नॉन एज, हमारे पास क्या आता है बच्चों, हमारे पास सेक्शन 65 के अंडर आता है। तो बच्चों आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी तो आप एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया तो लाइक, अगर आपने कोई भी कोर्स परचेज करना है तो कूपन कोड एक लगाइए बच्चों, कौन सा, वाई सेवन टू सेवन। कौन सा कूपन कोड लगाओगे प्यारे बच्चों, Y seven two seven coupon code लगा के आप Adda247 पे कोई भी बैच परचेज कर सकते हो। ठीक है बच्चों, थैंक यू, हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, God bless you.